चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करते हैं कि जो जन आधार कार्ड है उसके अंदर विवाहिता महिला का जो नाम है वो किस प्रकार से ट्रांसफ़र किया जाता है या किस प्रकार से जोड़ा जाता है ससुराल के जन आधार कार्ड के अंदर। तो उसके लिए सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। आपको इसी तरह की बेहतरीन जानकारी आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो सबसे पहले आपको अपनी मित्रा को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आपको लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे ये यूटिलिटी टाइप सर्विसेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे सर्च बार का आपको एक ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको यहाँ पे जन आधार टाइप करना है और यहाँ पे आपको Jan Aadhaar enrolment seeding money withdrawal इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको यहाँ पे जन आधार कार्ड के ऑफिशियल जो डैशबोर्ड है उस पर आपको रीडायरेक्ट कर देगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इनरोलमेंट और सीडिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे जो इनरोलमेंट वाला ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे आगे बढ़ जाना है। इसके बाद आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इसमें आपको दो चीज़ें आवश्यक हैं, ठीक है। यहाँ पर एक तो आपको दोनों परिवार की रसीद संख्या आपको चाहिए, ठीक है। रसीद संख्या वो होनी वो होती है जिसमें आपको बारह अक्षर में टाइप होती है, उसका आपको यहाँ पे दिखा देंगे हम किस प्रकार से रसीद संख्या निकालते हैं। आपको रसीद संख्या निकालनी है तो आप जेनरिक सर्च में जाके उस परिवार के किसी भी सदस्य का मोबाइल नंबर, राशन कार्ड, जो भी संख्या है वो आप यहाँ पे दर्ज करके, जैसे अभी आप यहाँ पे जैसे ही मोबाइल नंबर की जगह आप यहाँ पे परिवार का जो मोबाइल नंबर है वो डाल के आप सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे जो है रसीद संख्या देखने को मिलेगी। तो अब यहाँ पे जो रसीद संख्या आपको इनरोलमेंट आई के आईडी के रूप में देखने को मिलेगी वो आपको कॉपी करके रख लेनी है, ताकि आपको जो आप जब रसीद संख्या मांगे तब आपको यहाँ पे चाहिए या आपको कहीं नोट डाउन कर लेना है। यहाँ पर दोनों परिवारों की आपको रसीद संख्या चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इनमें आपको यहाँ पे जो ट्रांसफ़र फैमिली है उसका आपको प्रयोग करना है मेंबर को ट्रांसफ़र करने के लिए। तो आपको आपको यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। अगर वीडियो में किसी प्रकार की कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें comment कर सकते हैं। इसके बाद अब आपको यहाँ पे उस रसीद संख्या को टाइप करना है जहाँ पर जहाँ पर जो है विवाहित महिला है उसका पहले नाम जुड़ा हुआ है, यानी कि उसके पहले वाले जन आधार कार्ड का आपको यहाँ पे नाम दर्ज करना है, ठीक है। नाम क्या, जन आधार कार्ड रसीद संख्या आपको यहाँ पे दर्ज करनी है और खोजे पे क्लिक कर देना है।
अब आपको यहाँ पे आधार बेस्ड जो ई के वाई सी है वो करनी होगी। अब यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे परिवार के जितने भी सदस्य दिखाई देते हैं आपके सामने आ जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जिस भी सदस्य के पास ओटीपी या जिसका ई के वाई सी करना है उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आपको अगर जन आधार कार्ड ओटीपी के द्वारा आप करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद वो है ओटीपी उस mobile number, registered mobile number पे चला जाएगा। अगर आप आधार कार्ड बेस्ड केवाईसी के द्वारा करना चाहते हैं जिसमें बायोमेट्रिक होगा वो ई के वाई सी आधार सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पे ई के वाई सी जन आधार सेलेक्ट कर लेते हैं और ओ टी पी सेंड कर देते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पे वो रसीद संख्या आपको यहाँ पे डालनी है जिस परिवार में आपको इस सदस्य को ट्रांसफ़र करना है। यानी कि अगर आप यहाँ पे ससुराल से यानी पीहर से आपको ससुराल में ट्रांसफ़र करना है तो आपको यहाँ पे ससुराल का जो जन आधार आईडी मेंबर है, मेंबर कोड है, वो आपको यहाँ पे दर्ज करना है। रसीद संख्या आपको यहाँ पे दर्ज कर देनी है और आपको खोजे पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे फिर से वही, यानी अब इसमें वापस से आपको वही करना है। इसमें अभी आपको सदस्यों पे जाना है और ई के वाई सी आपको यहाँ पे करनी होगी। जो स्वयं प्रोसेस आपको पीछे बताया था वही प्रोसेस होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे लेकर चलते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पे जो परिवार है, जिस परिवार से सदस्य स्थानांतरण करना है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे यानी कि आपको सदस्य जो भी सेलेक्ट करना, जिस सदस्य को आपको उनको ट्रांसफ़र करना है ससुराल में, उनको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे आप सेलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे परिवार के मुखिया से संबंध आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और आपको यहाँ पे रिमार्क में आपको यहाँ पे डालना है मैरिज, ठीक है। यहाँ पे मैरिज आपको यहाँ पे डालना है और इसके बाद आपको नीचे अब आपको यहाँ पे जो सेलेक्ट कर लिया तो आपको यहाँ पे जो है मुखिया से संबंध आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको शादी के कारण या आपके पास और कोई रीज़न है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको शादी कर यहाँ पे आपको नीचे चूज कर लेना शादी या अन्य कारण, तो इनमें आप हम यहाँ पे शादी के कारण चूज कर रहे हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे मैरिज सर्टिफिकेट या आधार कार्ड दोनों अपलोड कर देने हैं और इसके बाद स्थानांतरण पे क्लिक करते हैं। अब आपको यहाँ पे आपको बोल देगा कि यहाँ पे सदस्य स्थानांतरण हो चुका है, तो आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। अब आप वापस से इनरोलमेंट पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। अब जैसे आप रीडायरेक्ट होंगे तो आपको यहाँ पे फैमिली इनरोलमेंट स्टेटस पे आना है और यहाँ पे वह जो रसीद संख्या आपने लगाई थी किसी भी परिवार की आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप विवाहिता का देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख इस यहाँ पे रसीद संख्या आपको दर्ज करनी है और खोजे पे क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो हमने अभी रस, जो संग, जो सदस्य स्थानांतरण किया था वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जन आधार कार्ड से यहाँ पे स्थानांतरण हो चुका है, ठीक है। वो भी किस तारीख को, आज ही हमने यहाँ पे यहाँ पे स्थानांतरण किया है, वो हो चुका है। तो अब इस तरह से आप जो है सदस्य ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर वीडियो में वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।